दोस्तों कॉल तो आप सभी लोगों के मोबाइल में रोजाना आती होगी। क्या दोस्तों आपको पता है जो आपके मोबाइल में आपके मोबाइल में जो कॉल आती है या फिर किसी के पास आप कॉल करते हो, यहाँ पर दोस्तों आप तीन बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड खतरनाक ट्रिक को अप्लाई कर सकते हो अपने मोबाइल के अंदर। ये ऐसी ट्रिक है दोस्तों, यदि आप इनको एक्टिवेट कर लेते हो अपने मोबाइल के अंदर, हर कोई चौंक जाएगा दोस्तों। और आप मेरे कमेंट सेक्शन में मुझे बोलेंगे कि यार मुझे इन ट्रिक्स के बारे में पहले क्यों नहीं पता था। अब दोस्तों क्या है आपके मोबाइल की कॉल को लेकर तीन खतरनाक ट्रिक, इसके लिए थोड़ा वीडियो को ध्यान से देखना, ध्यान से समझना। हो सके तो दोस्तों इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास शेयर करना, अपने फैमिली मेंबर के पास शेयर करना व्हाट्सएप पर, जिनसे कि दोस्तों वो भी कुछ नया सीख पाए और अपने मोबाइल को लेकर कुछ अच्छी चीज़ जो है सीख पाए। अब दोस्तों ये तीन ट्रिक क्या है, इसके लिए थोड़ा वीडियो को शुरू करते हैं और चलिए जानते हैं। दोस्तों यदि आप भी चाहते हो अपने मोबाइल में, आपके पास चाहे कोई भी मोबाइल हो, ओके, बस वो android होना चाहिए, कितना भी महंगा पुराना सस्ता कैसा भी मोबाइल हो, ओके, यदि आप अपने मोबाइल में चाहते हो इन तीन खतरनाक ट्रिक को एक्टिवेट करना जो कि आपके मोबाइल की कॉल को लेकर है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के पास रोजाना कॉल करते भी होंगे और आपके पास रोजाना कॉल किसी ना किसी की आती भी होगी। तो यहाँ पर आप तीन बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रिक को अपने मोबाइल के अंदर यूज कर सकते हैं। तीनों ट्रिक को एक एक करके मैं आपको बताऊंगा, एक एक ट्रिक को आपको बहुत ही ध्यान से समझना है और दोस्तों इसको अपने मोबाइल के अंदर एक्टिवेट करना है। थर्ड नंबर की ट्रिक को जरूर देखना दोस्तों, बहुत ज्यादा मजा आ जाएगा यदि आप उस ट्रिक को सीख लेते हैं। अब दोस्तों ट्रिक क्या है, पहले ट्रिक के बारे में जानिए, ओके। दोस्तों इन तीनों ट्रिक को अपने मोबाइल में सेट करने के लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा, जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, या फिर वीडियो के लास्ट में आपको बता दूंगा कि एप्लीकेशन को नाम क्या है। अब दोस्तों पहली ट्रिक के बारे में जानते हैं। जब पहली बार आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो ये जो दोस्तों एप्लीकेशन है ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगी आपके मोबाइल के अंदर। अब सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, सेट एज डिफॉल्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर फोन आएगा लिखा हुआ, फोन पर क्लिक करना है और यहाँ पर सेट एज डिफॉल्ट पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों क्या होगा, जो आपके मोबाइल का डायलर पैड है, ओके, वो चेंज होकर कुछ इस तरीके से हो जाएगा, जैसे कि मैं आपको अब दिखाने वाला हूं। अब दोस्तों आप देख सकते हो जो आपके मोबाइल का डायलर पैड रहेगा वो इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा। आप यहाँ पर चेक जो है कर सकते हो। ऐसे आपको बोला जाएगा ओके करने के लिए, तो आप ओके यहाँ पर कर देंगे, ओके। अब सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल में एक नया डायलर पैड एक्टिवेट करना है जो कि गूगल का है, ओके दोस्तों। अब यहाँ पर आने के बाद आपको क्लिक करना है यहाँ पर थ्री डॉट पर, यहाँ पर आप जाएंगे सेटिंग पर। अब पहले ट्रिक को अपने मोबाइल में एक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे नीचे एक सेटिंग है फ्लिप टू साइलेंस, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सेटिंग को जो है ऑन कर देंगे। अब इस सेटिंग को ऑन करने से दोस्तों क्या हुआ, अब थोड़ा वो ध्यान से देखना, ओके। अब दोस्तों मान लीजिए कि ये मेरा मोबाइल है, मेरे मोबाइल पर किसी की कॉल आती है, ओके। चलिए मैं एक दूसरे नंबर से अपने मोबाइल पर कॉल जो है कर लेता हूँ, ओके दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हो मेरे मोबाइल पर एक कॉल आ रही है, ओके।
अब जैसे ही यदि मुझे ये कॉल उठानी है तो मैं इसको उठा लूंगा, लेकिन यदि मुझे इसको साइलेंस करना है, ओके, तो सिंपली मुझे क्या करना है, अपने मोबाइल को उल्टा कर देना है। अब आपने देखा रिंगटोन जो उसकी बज रही थी वो साइलेंस हो चुकी है, साइलेंट हो चुकी है। ओके, तो जैसे ही आपके पास कोई इनकमिंग कॉल आएगी और आप अपने मोबाइल को उल्टा कर देंगे तो इस ट्रिक को आप वहां पर अप्लाई कर सकते हो। जैसे आप कहीं मीटिंग में बैठे हो यार, अचानक से किसका कॉल आया, ओके, तो आप उसको कट भी नहीं करना चाहते, तो आप तुरंत से फ़ोन को ऐसे कर सकते हो और जो उसके रिंगटोन होगी वो साइलेंट जो है हो जाएगी। तो ये एक इनकमिंग कॉल पर आप ट्रिक को अप्लाई कर सकते हो अपने मोबाइल के अंदर। अब दोस्तों बात करेंगे सेकंड ट्रिक की। सेकंड ट्रिक के लिए दोस्तों वापस से आप अपने डायलर पैड पर आएंगे जो आपने डाउनलोड किया। ओके, यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगी जिसका नाम होगा कॉलर आईडी अनाउंसमेंट। ओके, अब दोस्तों इसका मतलब क्या है वो थोड़ा जान, जान लीजिए। यदि आप इस सेटिंग पर क्लिक करते हो और यहाँ पर आएगा अनाउंस कॉलर आईडी, यहाँ पर क्लिक करते हो और यहाँ पर करते हो आप ऑलवेज। ओके, अब क्या होगा, अब थोड़ा ध्यान से देखना। मैं अपने पास जो है एक कॉल कर लेता हूं वापस से। ओके, मैंने कॉल कर ली है, जैसे कॉल आएगा आपको सुनना है। ओके, आपने देखा इसने हमें बोलकर बताया है कि किसका कॉल आ रहा है। तो इस सेटिंग का दोस्तों यही मतलब हुआ अनाउंस कॉलर आईडी का, कि जिसका भी कॉल आएगी आपको आपका मोबाइल बोलकर बताएगा कि इसका कॉल आ रहा है, अमित का कॉल आ रहा है, सोनू का कॉल आ रहा है। ओके, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज हो जाती है दोस्तों ये चीज आपके लिए। दोस्तों बात करेंगे थर्ड नंबर के सेटिंग की, जिसका आप सभी लोग बेसब्री से वेट कर रहे थे और मैंने आपको शुरू में ही बोला था कि आपको थर्ड नंबर की ट्रिक जरूर से जो है देखकर जाना है। ओके, तो थर्ड नंबर की ट्रिक को अपने फोन में एक्टिवेट करने से पहले सबसे पहले आप क्या करेंगे, जो आपने एप्लीकेशन डाउनलोड करी उसको इस तरीके से पकड़ेंगे और यहाँ पर जो है नीचे की साइड लेकर आ जाएंगे। ओके, आपने इसको यहाँ पर लगा दिया है जहाँ पर आपके मोबाइल का डायलर जो है बेसिकली डायलर रहता है। आपको किसी के पास कॉल करनी होती है तो आप यहीं पर तो क्लिक करते हो डायरेक्ट ही, तो आपने यहीं पर इसको लिया, अब पता ही नहीं चलेगा आपको, है ना। तो इसको लाने के बाद यहाँ पर अब आपको क्या करना है वो मैं बताने से पहले आपको एक बात बता देता हूं दोस्तों कि आपने कभी सुना भी नहीं होगा आज तक कि इस तरह का फीचर आप अपने मोबाइल में एक्टिवेट कर सकते हो। बेसिकली दोस्तों जब आप किसी के पास कॉल कर देते हो और आपने वहां पर सुना कि यार आपके तो सिम की वैलिडिटी खत्म हो गई है, फिर आप सोचते हो यार मुझे एक नंबर से कॉल करनी थी, तो आप क्या करते हो, वापस से काटते हो, वापस से कॉल करते हो, है ना। लेकिन आपका टाइम बच जाएगा यदि आप इस ट्रिक को अप्लाई करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप यदि किसी के पास कॉल कर भी लेते हो, कॉल करने के बाद भी आप अपने मोबाइल का सिम चेंज कर सकते हो। ओके, चलती हुई कॉल पर मोबाइल का सिम चेंज हो जाएगा।
आप वन से टू पर, टू से वन पर मतलब कि डाइवर्ट कर सकते हो कॉल को चलती हुई पर। इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है दोस्तों, केवल और केवल इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और जो भी कॉल करनी है आपको इसी एप्लीकेशन से करनी है, यानी कि इसी डायलर पैड से करना है। ये डायलर पैड है गूगल का, जो कि android मोबाइल के लिए है। ओके, गूगल का ये android रहता है, तो आप इसको बेसिकली अपने मोबाइल में ऐड कर सकते हो। ओके, मान लीजिए कि मैं यहाँ पर ये एक नंबर है, इस पर मैंने कॉल की। ओके, अब क्या हुआ है, ये जो कॉल है ये उस नंबर पर जा रही है। मैंने देखा यार ये तो सिम वन से मैंने इसके पास कॉल कर दी, मुझे तो सिम टू से करनी है। तो यहाँ पर आप देखेंगे चेंज सिम का एक ऑप्शन आ रहा है। आप सिंपली क्या करेंगे, चेंज सिम पर क्लिक कर देंगे। अब आप ऊपर की साइड देखेंगे सिम टू हो चुका है। देखा ना दोस्तों, लाइव टेस्ट आपके सामने। ये जो कॉल है अब सिम टू से जाएगी। आप इसको प्रैक्टिकली यूज करके देखना, आप चौंक जाएंगे दोस्तों, वाह यार क्या फंटास्टिक फीचर है। और सबसे बड़ी बात यह है, इसको कोई भी मोबाइल में एक्टिवेट कर सकते हो आप, यदि ये जो मैं एप्लीकेशन आपको बता रहा हूँ ये आपके मोबाइल के लिए कंपेटेबल है। तो कंपेटेबल का पता जब चलेगा जब आप इसको डाउनलोड करेंगे है या नहीं है। यदि आपके प्ले स्टोर में ये एप्लीकेशन आपको दिखाई नहीं दी तो समझ लीजिए कंपेटेबल नहीं है। और यदि आप डाउनलोड क्लिक पर क्लिक करके गए डिस्क्रिप्शन के लिंक पर और वहाँ पर नीचे लिखा हुआ है तो भी कंपेटेबल नहीं है। ओके, अदरवाइज ये इंस्टॉल हो जाएगी आपके मोबाइल में आसानी से, तो कंपेटेबल जो है आपके मोबाइल के लिए है। तो ये तीन ट्रिक थी। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी, कुछ ना सीखने को मिला होगा। अब दोस्तों एप्लीकेशन का नाम मैं आपको एक बार प्ले स्टोर में भी दिखा देता हूँ, phone by Google, Google LLC company है। ओके, कंपनी का ही, गूगल का ही ये जो है डायलर पैड है, ये एप्लीकेशन का नाम है। इसको डाउनलोड कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या फिर प्ले स्टोर से कर लीजिए, जैसे भी कर लीजिए। I hope ये वीडियो आपको चलो कुछ कुछ नया सीखने को मिला। वीडियो को लाइक करना। तो ये था वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।